हेलो स्टूडेंट, तो बेटा आज हम लोग यहाँ पे अपनी कंप्यूटर में एक नई सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं, जो आपको पता है एक नया टॉपिक हमारा यहाँ पे फिर से इंट्रोड्यूस किया गया है CUET PG के लिए। आप सबको पता है that is data DS, जिसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं, which is known as data structure. Okay, तो इस टॉपिक में आप लोगों ने, I hope कि ज़्यादातर लोगों ने ये टॉपिक यहाँ पे कवर किया होगा during pursuing the BCA और बीएससी। तो आपको पता है कि हम लोग ये टॉपिक बेटा अपना जो है सी लैंग्वेज में, सी प्लस प्लस में, जावा में, या मतलब इन तीनों लैंग्वेज में बड़े इजीली यहाँ पे इनको कवर कर सकते हैं। और I hope कि आप लोगों ने भी इनमें से किसी एक लैंग्वेज में इस टॉपिक को ज़रूर कवर किया होगा, ठीक है। और अब ये फिर से यहाँ पे जो है एक बार इंट्रोड्यूस किया गया है CUET के लिए। तो बेटा ये समय आ गया है कि अब हम लोग क्या करें, इसका यहाँ पे थोड़ा एक बार रिवीजन करें। लंबा टॉपिक है, आपको पता है, हम लोग के पास इतना टाइम भी नहीं है अभी, तो हम लोग यहाँ पे इसको जो है जितनी भी मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो जो टॉपिक दिए गए हैं, इनको यहाँ पे जल्दी से कवर करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो आपका टॉपिक है, इस टॉपिक में सबसे पहले कि बेटा ये जो टर्म यूज़ हुआ है data structure, इसकी मीनिंग क्या है, ठीक है। सबसे पहले हम लोगों को इसकी जो मीनिंग है, यानी इसकी जो डेफिनेशन है, थोड़ा सा वो पता होना चाहिए। तो आपको पता है कि these are the various mechanism to store, retrieve, insert और रिमूव द डेटा, ठीक है। आपके पास जब एक बेटा कंप्यूटर में बहुत सारा डेटा है, उसको जब आपको किस फॉर्मेट में आप अपने सिस्टम में, अपनी मेमोरी में स्टोर करना चाहते हैं, ठीक है, कैसे उसको मैनेज करेंगे। So these are the managing techniques, okay. तो these are the mechanism, ठीक है। So these are the mechanism to organise. क्या अब इसमें जब डेटा ऑर्गेनाइजेशन में क्या क्या चीज़ें आती हैं, how to store, retrieve, कैसे आप उसको वापस बेटा यहाँ पे एक्सेस करेंगे, insert new data, removing any unwanted data, ठीक है। तो ये सारे ऑपरेशन इसमें आ जाते हैं। और इसके बाद थोड़ा सा अगर आप और रिवाइज करिए तो फिर आपको क्या बताया जाता है कि जो data structure है, they are also of two type, ठीक है। इनके जो टाइप्स में अगर आप आओ, जो कैटेगरीज हैं, तो वो भी आपको बताते हैं कि data स्ट्रक्चर आपका दो तरह का होता है, एक होता है लीनियर और एक होता है आपका नॉन लीनियर। नाम पढ़ के आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि इनका क्या मतलब होता होगा, ठीक है। तो जो लीनियर का क्या मतलब है बेटा, जब डेटा एक सीक्वेंशियल मैनर में स्टोर होता है एक के बाद एक, ठीक है, आपको हम कोई भी एक वैल्यू दे दें तो आप उसकी प्रीवियस और नेक्स्ट वैल्यू का पता लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जो डेटा होता है आपका सीक्वेंशियल मैनर में होता है, ठीक है। और जो नॉन लीनियर है वो आपका सीक्वेंशियल मैनर में नहीं, आपका जो है डेटा स्कैटर्ड फॉर्म में हो सकता है, यानी यहाँ वहाँ पड़ा हुआ, और हमें इन एक दूसरे का लिंक ढूंढना पड़ता है। हालांकि हर एलिमेंट बेटा क्या करता है, अपने जो बाकी एलिमेंट्स हैं उनको पॉइंट करता है, उनके जो एड्रेस को अपने पास होल्ड करता है, और उनके थ्रू हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि अपने नेक्स्ट डेटा आइटम्स को यहाँ पे इजीली एक्सेस कर सकते हैं। तो बेटा दो तरह के डेटा टाइप होते हैं, मैंने बताया लीनियर होता है और एक नॉन लीनियर होता है। तो लीनियर में अगर आप देखो तो क्या-क्या चीज़ें आती हैं, अगर आप थोड़ा सा फिर से रिकॉल करने की कोशिश करें तो आपको बताया गया होगा। सबसे जो सिंपलेस्ट फॉर्म है वो क्या है आपका, एरेज है, ठीक है। इसके बाद फिर आप लोगों ने देखी होगी लिंक्ड लिस्ट, स्टैक्स है और क्यूज है, ठीक है ना। तो ये आप देखते हैं कि फोर टाइप के हम लोग यहाँ पे डेटा फॉर्मेट देखते हैं कि जो आपके लीनियर फॉर्म में होते हैं। और स्कैटर्ड फॉर्म में बात करें तो सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है, ग्राफ। ग्राफ यानी कि आपके जो ट्रीज हैं, सबसे जो मेन है वो इसमें कौन आ जाता है, ट्री आ जाता है। ट्री भी फिर बहुत तरह के होते हैं, आपको पता है, उसमें भी सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो हमारा क्या है, बाइनरी ट्री या फिर B S T, binary search tree भी होता है, ठीक है, ए वी एल है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनको हम लोग यहाँ पे अभी आगे देखने वाले हैं बेटा आने वाली सीरीज़ में वन बाय वन, ठीक है। तो आज हम लोग यहाँ पे सबसे जो सिंपलेस्ट डेटा टाइप है उससे स्टार्ट करेंगे। हम लोग बात करेंगे किसकी, एरेज की, ठीक है। क्योंकि अगर आप अपना सिलेबस देखो तो सबसे पहले उसमें जो है एरेज के बारे में बात की गई है कि हम लोग एरेज के थ्रू अपने डेटा को कैसे यहाँ पे हैंडल करते हैं, ठीक है।
ठीक है, तो देखिए बेटा अगर आप एरेज की बात करो तो देखिए सबसे सिंपलेस्ट वे में इसको अगर हम डिफाइन करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं कि that these are the special variables which are used to hold the multiple values of same data type at contiguous memory location. ठीक है, आपको आई होप कि याद आ गया होगा। ठीक है, तो ये जो एरेज हैं इनका बेटा काम क्या होता है कि ये कई वैल्यूज़ को, यानी आप बहुत सारी वैल्यूज़ को एक सिंगल वेरिएबल में स्टोर करवा सकते हैं, लेकिन कुछ कंडीशंस हैं, कुछ लिमिटेशन है। आपको पता है जिन लोगों ने एरेज किया हुआ है कि बेटा एरे बहुत ही यूज़फुल हमारा जो एक डेटा फॉर्मेट है, यानी कि एक डेटा होल्डिंग मैकेनिज्म है जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। ठीक है, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जाओगे तो आप देखते हो कि एरे की कितनी इंपॉर्टेंस है। जिन जिन लोगों ने प्रोग्रामिंग की हुई है किसी भी लैंग्वेज में, उनको ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि कितना इंपॉर्टेंट होता है और सबसे सिंपलेस्ट होता है, यानी कि कोई भी इसको बड़ा इजीली यूज़ कर सकता है बड़े आराम से सीख के। ठीक है, तो आपको पता है कि यहाँ पे क्या है कि हम लोग एक ही तरह की जो है जो आपका डेटा है, इंफॉर्मेशन है, उसको हम लोग यहाँ पे एक ही जो है लोकेशन में जहाँ पे कि बहुत सारे मेमोरी ब्लॉक फॉर्म हो जाते हैं और इन मेमोरी ब्लॉक्स में हम इन मल्टीपल वैल्यूज़ को होल्ड कर सकते हैं बड़े इजीली। सिंटैक्स, अगर आप किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, मैं मेनली यहाँ पे सी एंड सी प्लस प्लस लेके चलूँगा साथ में, और कई स्टेटमेंट आप जानते हो कि जो जावा में भी सिमिलर हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप सब जानते हो कि अगर मैं ये लाइन लिख दूँ, ठीक है, मैं अगर ये लाइन लिख दूँ तो आप सब लोग समझ रहे हैं कि हम, मैं किसी भी लैंग्वेज में जाऊँ, चाहे सी में हूँ, चाहे सी प्लस प्लस में हूँ, जावा में हूँ, ये लाइन आपकी हर जगह एग्जीक्यूटेबल है। इस लाइन में बेटा हो क्या रहा है, आई होप सब लोग समझ रहे होंगे, क्योंकि ये तो सबसे सिंपल है, मैंने बोला पहले ही आपसे, तो यहाँ ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है कि that we are creating and initializing the array.
ठीक है ना। जैसे ही आपकी ये लाइन एग्जीक्यूट होती है तो आपको पता होता है क्या होता है बेटा कि that these are the five values, you know, 8, 12, 14, 17 and 20, they will be stored in few memory locations and class these memory locations will be created something like this. I show you. ठीक है बेटा, आपके ऐसे 5 मेमोरी ब्लॉक बन जाएंगे इन सारी वैल्यूज़ के लिए और हम लोग इन वैल्यूज़ को यहाँ पे होल्ड करेंगे। For example like this 8, 12, 14, 17 and 20। ठीक है, ये आपके 5 मेमोरी ब्लॉक पे 5 इंटीजर्स के लिए मेमोरी ब्लॉक क्रिएट होंगे और ऐसे बेटा आपकी 5 वैल्यूज़ यहाँ पे स्टोर हो जाती हैं। और आपको ये भी पता होगा कि ये जो मेमोरी है they will be numbered automatically by your compiler. ठीक है, आपका जो कंपाइलर है इनकी ऑटोमेटिक यहाँ पे नंबरिंग कर देगा। ठीक है, और फॉर एग्जांपल जो पहला मेमोरी ब्लॉक है वो आपका कहाँ पर है, 8 जो है आपका 0 पे होगा, जो फर्स्ट एलिमेंट है आपका। ठीक है, जो एलिमेंट नंबर 0 है उसका जो इंडेक्स होगा बेटा, ये जो सारी जो नंबरिंग हुई है they are known as index और सबस्क्रिप्ट नंबर, we call them index और सबस्क्रिप्ट नंबर। और हम अपने इन इंडेक्स या सबस्क्रिप्ट नंबर को यूज करते हैं to access any particular element in the array. ठीक है, तो आपका जो पहला जो एलिमेंट होता है ई जीरो जिसको मैं कहूँगा, ठीक है, वो आपका इंडेक्स 0 पे होता है। और सबसे जो लास्ट वाला जो एलिमेंट होता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे ई फोर, ठीक है, ये हमेशा साइज माइनस वन, इसका जो इंडेक्स होता है वो size minus one. For example अगर आप अपने एरे को ध्यान से देखो तो वी आर हैविंग 5 एलिमेंट, 5 एलिमेंट है। तो जो पहला एलिमेंट हमेशा 0 पे होगा और जो लास्ट एलिमेंट होगा वो यहाँ पे 4 पे होगा। और साथ में एक चीज़ और यहाँ पे बेटा इन्वॉल्व होती है, वो होते हैं इनके मेमोरी एड्रेस। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपका पहला जो मेमोरी ब्लॉक है इंटीजर का, अगर वो मेमोरी एड्रेस 100 पे फॉर्म हुआ है और सपोज कि हम लोग जहाँ पे काम कर रहे हैं वहाँ पे आपके इंटीजर का साइज 4 बाइट है। फॉर एग्जांपल सी के कई वर्जन्स ऐसे हैं जहाँ पे 2 बाइट भी है, 4 बाइट भी है। सी प्लस प्लस में जाओगे तो 4 बाइट मिलेगा, जावा में जाओगे इंट का साइज 4 बाइट मिलेगा। ठीक है, तो अलग अलग जगह, तो मैं यहाँ पे कॉमन वैल्यू ले लेता हूँ 4 बाइट। तो आपको पता है कि अगर आपका ये फर्स्ट एलिमेंट बेटा अगर 8 जो है इंडेक्स नंबर 100 पे है तो आपका ये जो 12 है ये कहाँ पे होगा, 104 पे होगा, 14 आपका 108 पे, ये 112 पे और ये 116 पे। तो ऐसे बेटा सबके जो मेमोरी एड्रेस होंगे सब में आप क्या देखते हो कि मुझे फोर फोर बाइट का गैप देखने के लिए मिलता है, ठीक है। और आप क्या कर सकते हैं, अपने किसी भी पार्टिकुलर एलिमेंट को उसके इंडेक्स नंबर के साथ यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर बेटा मैं अगर सी प्लस प्लस में अगर काम कर रहा हूँ, सॉरी सी लैंग्वेज में अगर काम कर रहा हूँ और मुझे अगर ये 17 अगर प्रिंट करना है तो मैं यहाँ पे क्या लिखने वाला हूँ, प्रिंट एफ। ये देखिए ये जो लाइन मैंने लिखी है यहाँ पे प्रिंट एफ परसेंट डी, इसका फॉर्मेट स्पेसिफायर बताया और इसके बाद फिर नेक्स्ट कॉमा लगा के ए थ्री। तो बेटा यहाँ पे ये जो 3 है ये में हम लोग क्या मेंशन कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे अपना इंडेक्स नंबर बता रहे हैं कि हम लोग अपने एरे के किस एलिमेंट को यहाँ पे एक्सेस करना चाहते हैं। तो ये लाइन अगर एग्जीक्यूट होती है तो आपको पता है कि क्या होने वाला है, ये जो आंसर आपका प्रिंट होगा दैट विल बी 17, ठीक। तो ये जो इंडेक्स नंबर है दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। हमें जो, जो बात यहाँ पे याद रखनी होती है वो क्या याद रखनी होती है कि याद रखने के लिए क्या है हमारे पास कि हमेशा जो है आपका जो इंडेक्स होता है वो जीरो से स्टार्ट होता है एरे में, ठीक है। जो फर्स्ट एलिमेंट है दैट ऑलवेज स्टार्ट विद जीरो। इसके बाद फिर यहाँ पे देखिए हम लोगों को क्या क्या बताया गया था कि जो ऑपरेशंस हैं वो कौन कौन से हैं, स्टोरिंग है। और अगर हम लोग एरे पे अगर बेटा ऑपरेशंस की बात करें आपसे तो देखिए जो मेन जो ऑपरेशंस होते हैं वो क्या होता है, वैल्यू कैसे स्टोर करना है, ट्रेवर्सल, इंसर्शन, डिलीशन, सर्चिंग और सॉर्टिंग। तो आप क्या देखते हैं कि यहाँ पे बेटा हम लोगों को थ-, कितने सारे ऑपरेशंस हैं जो हम लोग अपने एक एरे पे परफॉर्म करते हैं। स्टोरिंग हो गया, ट्रेवर्सल, ट्रेवर्सल का means to move from the first element to the last element in a sequence, ठीक है। आपको अपने पहले एलिमेंट यानी फॉर एग्जांपल 8 से लेकर 20 तक यहाँ पे मूव करना है। रीज़न कुछ भी हो सकता है, या तो आपको इन सारे नंबर को ऐड करना है या आप किसी एक पार्टिकुलर नंबर को सर्च कर रहे होंगे, ठीक है। तो कोई भी रीज़न हो सकता है कि आपको फर्स्ट एलिमेंट से लेके लास्ट एलिमेंट तक जाना पड़ रहा है। तो ये बेटा जो ऑपरेशन होता है दैट इज नोन एज ट्रेवर्सल, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो तो ईजी है, दैट इज इंसर्शन, यानी कि आपको अपने इस एरे में कहीं पे किसी भी एक पार्टिकुलर इंडेक्स नंबर पे एक नई वैल्यू यहाँ पे इनपुट करनी है, तो that process will be known as insertion. और फिर क्या करना है, वैल्यू डिलीट करना। कोई भी मैं आपको पार्टिकुलर बता दूं इंडेक्स कि बेटा मुझको यहाँ पे ये जो इंडेक्स नंबर टू पे ये जो फोर्टीन दिख रहा है, I want to remove that, ठीक है, तो ये कैसे होगा। सर्चिंग, एक कोई पार्टिकुलर नंबर फाइंड आउट करना है, वो है कि नहीं, अगर है तो कहाँ पर है। और सॉर्टिंग, यानी कि इन सारे एलिमेंट को फॉर एग्जांपल अगर अभी आप यहाँ देखें तो नंबर आपके एक सीक्वेंस में लगे हुए हैं। अगर आप ध्यान दीजिए तो नंबर आपके किस ऑर्डर में दिख रहे हैं, इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज है। पर सपोज ना हो और आपको इनको किसी एक पार्टिकुलर ऑर्डर में, यानी कि असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर अरेंज करना पड़ जाए तो that operation will be known as sorting of the element, ठीक है। आई रिपीट कि अपने एलिमेंट को किसी एक पार्टिकुलर ऑर्डर में अगर आप अरेंज करने के लिए एक ऑपरेशन परफॉर्म करने जा रहे हैं तो that is known as sorting of the element, ठीक है। तो इनमें से कुछ ऑपरेशंस हैं जिनको हम लोग आज यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। हम लोग कुछ ऑपरेशंस हैं यहाँ पे अभी जो है इसको परफॉर्म करके देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ले के चलूँगा कि how to, how can we store the values, ठीक है। वैल्यूज़ कैसे स्टोर करनी है और फॉर एग्जांपल एक लूप चला के और ट्रेवर्सल देखते हैं। तो एक छोटा सा प्रोग्राम हम लोग यहाँ पे लिखते हैं।
ठीक है बेटा, तो यहाँ पे ये देखिए मैंने कि यहाँ पे एक सिंपल सा यहाँ पे बनाया है प्रोग्राम, ठीक है, जिसमें केवल हम लोग यहाँ पे दो चीज़ें देख रहे हैं, that how can we store the values in a array and how can we print all these element. ठीक है, तो बहुत ही सिंपल था, एक छोटा सा मैंने यहाँ पे एरे लिया है। आप पहली लाइन देखिए अपने प्रोग्राम की, मैंने यहाँ पे सबसे पहले क्या किया बेटा, अपने एक एरे को डिक्लेयर किया। ठीक है, ये देखिए मैंने यहाँ पे बोला इंटीजर ए फाइव। ठीक है, यानी बेटा मैंने यहाँ पे बताया कि ए एक मेरा एरे है और इसका साइज कितना है, फाइव एलिमेंट। और इसके बाद फिर कॉमा आई, मैंने आई एक यहाँ पे वेरिएबल यूज किया फॉर अ काउंटर, ठीक है, जो काउंट करेगा that how many time we want to execute the loop for the input and output operation. ठीक है, इसके बाद फिर आगे आइए, ये जो पोर्शन है मैंने यहाँ पे बोला इनपुट फाइव वैल्यूज और एक मैंने यहाँ पे लूप एग्जीक्यूट कर दिया। देखिए जीरो से लेके लेस देन फाइव। देखिए पहली लाइन जब आपकी एग्जीक्यूट होती है तो क्या होता है, आप ध्यान दीजिए, जब हम लोग लिखते हैं इंटीजर ए फाइव तो आपको अभी भी जैसा मैंने बताया कि यहाँ पे क्या होता है बेटा, फाइव मेमोरी ब्लॉक्स आपके बन जाते हैं, जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक। और इन सारे ये जो पूरा जो मेमोरी ब्लॉक है that, that is known as a, जो कि आपका पांच पार्ट में डिवाइड है और इनकी यहाँ पे इंडेक्सिंग हो जाती है। अब आपको इसमें यहाँ पे वैल्यू स्टोर करनी है, पर वैल्यू स्टोर करने के पहले और भी क्या हमें अभी जैसा मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि आपके जो मेमोरी ब्लॉक्स होंगे इन सबके पास अपना अपना एक मेमोरी एड्रेस होगा, ठीक है, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और अगर आप लोगों ने पॉइंटर्स कर रखे हैं C and C plus plus में तो आई होप सबको पता होगा, ठीक है। सबको यहाँ पे ये पता होना चाहिए कि ये जो हंड्रेड है ये आपके फर्स्ट एलिमेंट का मेमोरी एड्रेस है और इस हंड्रेड को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, बेस एड्रेस, ठीक है। ये आपके एरे का बेस एड्रेस होता है और ये नेम ऑफ द एरे से आपका रिफ्लेक्ट होता है, ठीक है। आपका जो नेम ऑफ द एरे, आपका जो भी एरे का नाम है जो आप यूज़ कर रहे हैं अपने प्रोग्राम में, फॉर एग्जांपल यहाँ पे ए है, ठीक है। तो इसके ऊपर थोड़ी देर में इसके ऊपर भी बात करेंगे कि कैसे ये काम करता है, लेकिन पहले अभी हम लोग जो कर रहे हैं उसको यहाँ पे देखते हैं। मैं तो क्या है बेटा, ये फाइव मेमोरी ब्लॉक है, all of them are having their addresses. इसके बाद आगे चलिए, मैंने यहाँ पे एक लूप चला दिया। अब इस लूप के ऊपर जरा काम करके देखिए कैसे काम करेगा। यहाँ पे मैंने लूप चलाया जीरो से लेके लेस देन फाइव, तो आपको पता है ना पहली बार आई की वैल्यू जीरो होगी, तो मैंने यहाँ पे बोला Scan F percent D यानी I need a integer number. और इसके बाद फिर यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, M percent A I, M percent यानी ये जो साइन है इसको हम लोग यहाँ पे क्या बोलते हैं, एड्रेस ऑफ ऑपरेटर, ठीक है। तो और इसको हम लोग रीड भी यही करते हैं, एड्रेस ऑफ ए आई, यानी कि पहला नंबर सपोज बेटा आपने यहाँ पे क्या इनपुट कर दिया, 12, तो ये 12 कहाँ जाने वाला है, एड्रेस ऑफ ए आई, और आप जानते हैं इस समय आई की वैल्यू 0 है, ठीक है। तो आपका ये जो ए जीरो है, ए जीरो का इस समय जो मेमोरी एड्रेस है वो क्या है जरा देख लीजिए, 100, ठीक है। यानी कि ये जो 12 आपने यहाँ पे इनपुट किया वो आपका कहाँ जाके जाके स्टोर होने वाला है, मेमोरी एड्रेस 100 पे। तो आप ये देखिए पहला जो नंबर है 12 वो आपका 100 मेमोरी एड्रेस पे जाके स्टोर हो जाएगा। क्लियर है। इसके बाद फिर ऐसी एक राउंड आपको और यहाँ पे शो करता हूँ मैं। अगली बार जब आप जाओगे तो आपको पता है जब आपका ये लूप ऊपर मूव करेगा आई प्लस प्लस आई की वैल्यू 1 हो जाएगी और फिर से यही सेम लाइन चलेगी। आप एक इंटीजर नंबर इनपुट करोगे, सपोज आपने क्या इनपुट कर दिया 7, तो ये 7 कहाँ जाना है, address of A one. Address of A one कितना है बेटा, 104। तो यानी ये जो नंबर है आपका 7, that will be stored with memory address 104। तो ये आपका जो 7 है ये 104 पे जाके स्टोर होगा, ठीक है। तो आपको देखिए पता होगा, आई होप कि ज़्यादातर लोग जानते होंगे कि जो एरेज हैं they are the reference data type, सही है ना। तो ये सारा काम बेटा यहाँ पे मेमोरी एड्रेस के ऊपर बेस होता है। ऐसी अगली बार जाओगे तो 2 आपका क्या होगा, अगली वैल्यू जाएगी जो है ए टू के मेमोरी एड्रेस पे, और सपोज आपने यहाँ पे क्या इनपुट कर दिया 15, ठीक है। अगली बार फिर आपने 10 डाल दिया, फिर इसके बाद और पूछा गया तो आपने 13 डाल दिया। तो ऐसे देखिए 5 टाइम आपका लूप चलेगा and all these values will be stored in the array in a sequential manner. खास बात देखिए क्या है, आप देखिए बेटा जो 5 मेमोरी ब्लॉक बने हैं वो क्या है आपके सीक्वेंस में। कॉन्टिगुअस मेमोरी लोकेशन में क्या मतलब है, all the memory locations which are all together, ठीक है, एक के बाद एक है तुरंत। ये देखिए यहाँ पे पहले 100, फिर 104, 108, 112, 116, एक सीक्वेंस में सारी वैल्यू स्टोर हुई है। और आप क्या कर सकते हैं, किसी भी एक पार्टिकुलर एलिमेंट को बड़े इजीली एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद जो सेकंड पार्ट है वहां पे मैंने आपको क्या शो किया है, ट्रेवर्सल, ठीक है, कि आप कैसे अपनी इन वैल्यूज को यहाँ पे ट्रेवर्स करने वाले हैं, ये चीज़ यहाँ पे दिखाई गई है, ठीक है। तो कैसे आपने ट्रेवर्स किया, तो इसके लिए भी हमने क्या किया है, यहाँ पे एक लूपिंग का यूज़ किया है। आप लोग ध्यान दीजिए, मैंने यहाँ पे कहा कि भाई अब मुझे वैल्यूज़ प्रिंट करके दिखानी है, एरे में कितनी है। तो ये देखिए यहाँ पे हमने कहा कि वैल्यूज़ आर, और फिर हमने देखिए यहाँ पे एक लूप एग्जीक्यूट कर दिया zero to less than five, five is the size of the given array, ठीक है, फाइव मेरा साइज है। तो मैंने यहाँ पे फिर से एक बार साइज इनपुट कर दिया, सॉरी मैंने साइज तक लूप चला दिया जीरो से फोर, और इसके बाद फिर देखिए मैंने यहाँ पे क्या बोला, प्रिंटफ परसेंट दी, अपना फॉर्मेट बताया, और back slash n to change the line. After printing all the integer values it will change the line. और पहली बार फिर वही चीज़, जब आई की वैल्यू जीरो है तो यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले मैंने प्रिंट किया ए आई यानी कि ए जीरो, तो बेटा ए जीरो पे जाएगा और वहाँ की जो वैल्यू है सबसे पहले that will be printed, for example twelve. फिर आप ऊपर जाओगे, ठीक है, आपकी याली वैल्यू जाएगी और अब आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन, तो अब हम ए वन को प्रिंट करेंगे, ए वन पे क्या है आपको सेवन मिल जाएगा। फिर और ऊपर चलिए, अब आपके आई की वैल्यू टू हो गई, टू पे जाएंगे तो आपको क्या मिलने वाला है यहाँ पे फिफ्टीन मिलने वाला है, आपने यहाँ पे फिफ्टीन प्रिंट कर दिया। और ऐसे ही फिर थ्री एंड फोर, तो आपका टेन एंड थर्टीन। तो ऐसे आप देखो मैंने पूरे एरे को यहाँ पे ट्रेवर्स किया बेटा जीरो से लेके इंडेक्स नंबर फोर तक, ठीक है, जीरो से लेके इंडेक्स नंबर फोर तक आप क्या देख सकते हो कि मैंने पूरे अपने एरे को यहाँ पे ट्रेवर्स कर लिया, ठीक है। जब आपका ये पूरा एरे यहाँ पे हम लोगों ने मूवमेंट किया है तो इसके बाद अब हम लोग यहाँ पे अगर आगे चलें और अपने बाकी ऑपरेशंस देखें, फॉर एग्जांपल इसके बाद आपने क्या देखा था कि इंसर्टिंग अ न्यू वैल्यू या रिमूविंग अ न्यू वैल्यू या Searching Techniques, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे इनकी ज़रा बात करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किसकी, Searching Techniques की। तो आपको पता है बेटा, जो लोग पहले कर चुके हैं काम उन लोगों को ये बात अच्छे से पता है कि जब आप वैल्यूज़ यहाँ पे, अगर मैं आपसे Searching Techniques की बात करूँ तो हम लोग के पास दो बेटा यहाँ पे मेन Searching Techniques जो हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं, that the which are serial search और लीनियर, और we also call it sequential search. पहली टेक्निक ये है, और जो सेकंड टेक्निक है that is known as binary technique, ठीक है, बाइनरी सर्च।
ठीक है, तो ये दो टेक्निक्स हमारे पास यहाँ पे मेन होती हैं। सबसे पहले मैं जल्दी से इसका एक यहाँ पे जो एग्जाम्पल है वो लिख देता हूँ, फिर आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ कि दोनों में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किसकी, लीनियर सर्च की। ठीक है, तो मैं लीनियर सर्च का जो प्रोग्राम है वो आपको यहाँ पे शो करता हूँ। ओके, तो बेटा देखो ये मैंने आपके लिए यहाँ पे लिख दिया है प्रोग्राम किसका, लीनियर सर्च का। ठीक है, जो पहली आपकी जो फेमस जो Searching Technique है वो है, ठीक है, तो ये सिंपल है, नाम पढ़ के आप समझ सकते हैं कि ये आपका जो सीरियल सर्च है, यानी आपने अगर एक एरे बनाया उसमें एलिमेंट स्टोर किए हैं and if you want to search for an element so you have to search it in a linear और अ सीक्वेंशियल मैनर, यानी आप अपने पहले एलिमेंट से सर्च करना स्टार्ट करिए और फिर यहाँ पे मूव करते जाइए till the last element in a sequence. ठीक है, पहला element, second element, third element, like this. ठीक है, तो कैसे ये काम करेगा प्रोग्राम में आपको जल्दी से बताता हूँ, बहुत ही सिंपल है। ठीक है, फाइव मिनट में आप इसको यहाँ पे बड़े आराम से समझ जाएंगे। सबसे पहले अपनी आप जो पहली लाइन है वो यहाँ पे चेक करिए, मैंने क्या किया बेटा, मैंने यहाँ पे एक एरे बना लिया। आप देखिए इसमें टोटल कितने एलिमेंट दिख रहे हैं मुझे, सेवन एलिमेंट दिख रहे हैं। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक सेवन एलिमेंट का एक एरे यहाँ पे मैंने क्रिएट कर लिया। तो आपको पता ही है जितने भी एलिमेंट्स होंगे या जितने भी मेमोरी ब्लॉक बने इनकी यहाँ पे ऑटोमेटिक नंबरिंग हो जाएगी, जिनको हम लोग क्या बोलेंगे, सीक्वेंस नंबर। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एक ए नाम का एरे बनाया और अब मैं इसमें सारे नंबर स्टोर कर देता हूँ। जिस सीक्वेंस में आपने एरे में नंबर यहाँ पे इनिशलाइज किए हैं उसी सेम ऑर्डर में बेटा यहाँ पे भी जाएंगे। तो 18 है, 10 है, 17 है, 20, 15, 19 एंड 12। तो ऐसे देखिए आपके सेवन एलिमेंट एक सीक्वेंस में आ गए। इसके बाद आगे बढ़िए, मैंने यहाँ पे फिर कुछ और भी चीज़ें यहाँ पे यूज़ की हैं जिनको आप देखिए अगली लाइन में मैंने कुछ वेरिएबल लिए हैं। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बेटा मैंने एक यहाँ पे फ्लैग वेरिएबल लिया है एफ, और एफ की वैल्यू कितनी है, जीरो। आप में से जितने भी प्रोग्रामर्स हैं जिन्होंने प्रोग्रामिंग की है और जिस स्टैंडर्ड पर हैं, I hope कि मुझे नहीं बताना पड़ेगा कि फ्लैग वेरिएबल क्या होते हैं। ठीक है, एक मैंने यहाँ पे फ्लैग वेरिएबल यूज़ किया है जिसकी वैल्यू जीरो है, और अगर मेरा ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया, ठीक है, यानी जो नंबर मैं सर्च करने जा रहा हूँ अगर ये मिल गया तो आपको पता है मैं अपना फ्लैग चेंज कर दूंगा, फ्लैग की वैल्यू वन हो जाएगी। और ये जो जीरो और वन, ठीक है, आपको पता है they are holding the status of the operation and they will help us out finally while printing the output कि नंबर मिला कि नहीं मिला, ये इसमें हमारी हेल्प करने वाले हैं। तो एक एफ नाम का वेरिएबल लिया, फिर एक यहाँ पे आप देखो तो मैंने नम नाम का वेरिएबल बनाया है जिसमें हम क्या करेंगे, यूजर से एक नंबर की एंट्री ले लेंगे, वो एक आपका नंबर यहाँ पे इनपुट कर देगा। ठीक है, सपोज उसने एक यहाँ पे नंबर डाल दिया ठीक है, कि नंबर है उसने डाल दिया 15, ठीक है, कि भाई जरा इस एरे में सर्च करके बताइए 15 है कि नहीं। तो आपको पता है हम लोग यहाँ पे लीनियर सर्च टेक्निक यूज़ करने जा रहे हैं। तो क्या होगा कि यहाँ पे देखिए नंबर कैसे सर्च होगा, अब देखते हैं। मैंने ये आपका मेन पार्ट है प्रोग्राम का जहाँ पे नंबर आपका सर्च हो रहा है, ठीक, ये जो ब्लॉक है मैंने एक लूप चला दिया बेटा जीरो से लेके सिक्स तक, ठीक है, आपको पता है सेवन एलिमेंट है तो मैंने लूप चला दिया जीरो से लेके यहाँ पे less than the size of the array. तो पहली बार आई की वैल्यू जीरो होगी, हम चेक करेंगे इफ ए आई यानी A zero is equal equal to num. क्या बेटा आपका जो ए जीरो है वो नंबर के बराबर है? तो आप क्या देख रहे हैं ए जीरो पे कौन है, एटीन है, तो ये तो नहीं मैच हुआ, कोई बात नहीं, आगे चल दिए आई प्लस प्लस। अब आपके आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है, आपके आई की वैल्यू अब होगी वन। तो अब हम ए वन को चेक करेंगे, क्या ए वन जो है आपका नंबर के इक्वल है, तो आप जरा ए वन को भी देख लीजिए। ए वन पे कौन है, टेन, क्या टेन फिफ्टीन के इक्वल है, नो। और आगे चलिए आई प्लस प्लस, अब आपके आई की वैल्यू हो गई टू। अब हम ए टू को चेक करेंगे, क्या आपका जो ए टू है वो नंबर से मैच हो रहा है, नो, हमने क्या देखा ये भी नहीं मैच कर रहा है। और आगे चलिए I plus plus, now the I is three, तो अब हम अपने ए थ्री को चेक करते हैं, क्या ये मेरा ट्वेंटी जो है ये मैच कर रहा है फिफ्टीन से, नो। और इसके बाद और आगे चलिए आई प्लस प्लस। अब बेटा ध्यान से देखिएगा सब लोग, जैसे ही आई की वैल्यू फोर होगी, ठीक है, आप क्या देखते हैं कि ए फोर पे आते ही ये जो नंबर है आपका फिफ्टीन, ये आपके नम की वैल्यू से मैच कर जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप क्या देखते हैं कि ए फोर पे बेटा फिफ्टीन ही है, तो आप क्या देख रहे हैं जब आई की वैल्यू फोर है तो ये आपका नंबर से मैच हो गया, योर कंडीशन इज सेटिस्फाइड, ठीक है, हमें अपना एलिमेंट मिल चुका है। आइए देखिए हम क्या क्या कर रहे हैं। मैंने यहाँ पे दो स्टेटमेंट लिखे हैं। पहले मैंने लिखा है एफ इक्वल टू वन, यानी पहला काम तो ये करो जो फ्लैग जो रेड है उसको ग्रीन कर दो या ग्रीन है तो रेड कर दो। तो ये देखिए बेटा मेरे एफ की वैल्यू जीरो थी, मैंने क्या किया एफ की वैल्यू कितनी कर दी, वन कर दी। और फिर मैंने क्या बोला ब्रेक, यानी ब्रेक आई होप सबको पता होगा। इस लूपिंग स्टेटमेंट को ये क्या करेगा, ये मिड में ही टर्मिनेट कर देगा और हमें आपके आपका जो कंट्रोल है it will be send outside from the loop, सीधे लूप से आप बाहर आ गए, ठीक है। And now it is time to print the result. आपको पता है कि अब समय आ गया कि हम बताएं कि क्या हुआ, जो आपने सर्च ऑपरेशन परफॉर्म किया, वेदर इट वाज सक्सेसफुल और फेल्ड, तो जो भी है हम बताने वाले हैं। तो आइए अपने फाइनल पार्ट में, जब आप बाहर आए हैं तो अब आप सबसे पहले देखिए मैंने क्या किया, अपने फ्लैग की वैल्यू चेक की।
कि क्या मेरा फ्लैग वन है। तो आइए हम लोग देखते हैं मेरे फ्लैग की वैल्यू कितनी है। तो क्या देखा, सही बात है बेटा, फ्लैग वन है। फ्लैग वन होने का क्या मतलब है कि आपकी ये जो यहाँ पे थी कंडीशन वो ट्रू हो गई है, समझ गए ना। ए फोर आपका नंबर से मैच हो गया है, क्योंकि आप जानते हैं कि एफ की वैल्यू वन तभी होती है जब कोई नंबर आपके एरे एलिमेंट से मैच कर जाता है। और अगर सपोज कोई भी एलिमेंट नहीं मैच हुआ तो आपके एफ की वैल्यू क्या रहेगी, जीरो ही रहेगी। सही बात है ना। तो जैसी बात ब्रेक करके आए, आपने यहाँ पे चेक किया क्या आपका F1 है, मैंने क्या देखा, यस सही बात है बेटा, मेरे फ्लैग की वैल्यू वन है। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिखा है, percent D found at index percent D. तो पहला जो परसेंट डी है यहाँ पे मैं क्या प्रिंट करने वाला हूँ, नंबर, और सेकंड जो परसेंट डी यहाँ पे मैं प्रिंट करने वाला हूँ इंडेक्स, यानी कि आई। तो यानी मेरा जो मैसेज अपीयर होगा वो कैसे अपीयर होगा, परसेंट डी फाउंड। तो परसेंट डी पहला है फिफ्टीन, तो क्या लिख के आ जाएगा, फिफ्टीन फाउंड एट इंडेक्स, ठीक है। और सबसे लास्ट में जो परसेंट डी था वहां पे आई, तो आप देखिए आई की वैल्यू क्या थी उस समय, फोर। तो यानी आपको जो है यहाँ पे अपना आंसर है कुछ ऐसे मिल जाएगा कि जो 15 है वो मुझे इंडेक्स नंबर फोर पे मिल गया है। तो I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। एक छोटी सी चीज़ और देखते हैं कि सपोज बेटा अगर कहीं आपने नंबर कुछ और डाला होता तो क्या होता, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं हम लोग, ठीक है, एफ देखिए आपका जीरो है, सपोज आपने नंबर यहाँ पे क्या डाल दिया होता थर्टी फाइव, तो क्या होता। आप पूरा मैकेनिज्म यहाँ पे सीख ही चुके हैं, आपको पता मैं क्या करूंगा, जीरो से लेकर सिक्स तक लूप चलाऊंगा और हर एलिमेंट को थर्टी फाइव से कंपेयर करूंगा, ठीक है। A zero, A one, A two, A three, A four सबको मैं जीरो से कंपेयर करूंगा। तो A zero, A one, A two, A three, A four, A five और सबसे लास्ट में ए सिक्स। तो बेटा ये सेवन यहाँ पे कंपेरिजन होंगे, ठीक है। और आप क्या देखते हैं कि कोई भी एलिमेंट मैच नहीं किया। और इसके बाद आपका जो लूप है जैसे ही ऊपर जाएगा आई प्लस प्लस आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, seven, but seven is not less than seven. यहीं पे आपका जो लूप की कंडीशन है दैट विल गेट फॉल्स, है ना, ये यहीं पे फॉल्स हो जाएगी। बाहर आएंगे और प्रिंट करेंगे रिजल्ट, क्या आपके एफ की वैल्यू वन है? नो। आपको पता है कि अब की बार सेवन टाइम कंपेरिजन हुआ है, पर बेटा मेरा जो फ्लैग है वो अभी भी जीरो पे ही मेंटेन है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि फ्लैग की वैल्यू वन कब होती है। फ्लैग की वैल्यू वन तब हो रही है जब कोई एलिमेंट मैच हो रहा है। जब एलिमेंट ही नहीं मिला तो कहाँ से भाई फ्लैग की वैल्यू वन हो जाएगी, है ना। तो आपकी बार जब आप यहाँ चेक करोगे if F equal to one, no, आपकी बार मेरा फ्लैग वन नहीं है, तो control will shift to the एल्स पार्ट, और क्या बोलेगा, percent D not exist in array. और यहाँ पे बेटा सॉरी एक छोटी सी फॉल्ट है, यहाँ पे क्या करना होगा, हमें नंबर भी प्रिंट करना होगा कि कौन सा नंबर हम सर्च कर रहे थे। तो ठीक है, तो ये देखिए हम लोग क्या बोलेंगे, percent D not exist in array, यानी नम, नम में क्या डाला था आपने 35, तो यहाँ पे लिख के आ जाएगा कि 35 not exist in array. ठीक है, तो दोनों तरह के आंसर आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। अच्छा, अब इस टेक्निक में खास बात क्या है भाई? खास बात हमें तब मालूम पड़ेगी जब हम अपनी अगली टेक्निक पढ़ लेंगे, सही है ना? क्यों? क्योंकि उसके बाद फिर हम अपनी दोनों टेक्निक को आपस में कंपेयर कर सकते हैं कि कौन ज़्यादा अच्छी है, ठीक है, कौन सी जो है यहाँ पे टाइम टेकिंग ज़्यादा है, कौन से में क्या है। हम टेक्निक को तभी यहाँ पे कंपेयर कर पाएंगे जब हम दोनों टेक्निक को आपस में कंपेयर कर लेंगे। तो पहली टेक्निक तो मैंने आपको बताई दी, आपकी कौन सी है, सीरियल। और अब हम लोग जो अपनी अगली टेक्निक जिसके ऊपर बात करने वाले हैं वो क्या है, आपकी बाइनरी सर्च टेक्निक है। ठीक है, तो देखिए चलते हैं बाइनरी सर्च की तरफ। तो इसका जो प्रोग्राम है वो आपके सामने मैंने यहाँ पे रख दिया है, ठीक है। और इस टेक्निक के बारे में हम लोग अच्छे से यहाँ पे बात करेंगे कि क्या है टेक्निक, कैसे ये काम करती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बेटा, बाइनरी सर्च टेक्निक हमारे लिए बड़ी यूजफुल है और मेनली आप लोग, आप लोग से मेरा क्या मतलब है, जितने भी स्टूडेंट हैं वो लोग एक्चुअली इस टेक्निक का सबसे ज़्यादा यूज करते हैं और पता है पूरे पूरा दिन करते हैं, ठीक है, पूरा दिन, कई बच्चे काफ़ी रात तक, है ना। यानी आप बेटा जब पढ़ाई करते हो और आपके हाथ में जब भी कोई एक बुक होती है और आप किसी एक पार्टिकुलर पेज नंबर पे जब जाते हो ना, तो वो जो टेक्निक है वही आपकी बाइनरी सर्च टेक्निक है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको थोड़ा सा इस टेक्निक के बारे में बताता हूँ कि सपोज ही आपके पास एक यहाँ पे बुक है, ठीक है, आपके पास ही कोई एक पार्टिकुलर बेटा बुक है और उस बुक में 100 पेज नंबर तक की जो है यहाँ पे बुक है आपके पास। तो पहला जो पेज नंबर होगा आपको पता है कि क्या होगा, पहला जो पेज नंबर होगा वो तो सब में पता है 1 ही होता है। आखिरी पेज नंबर क्या है आपका, 100 है। अब आप इस बुक में जब भी किसी पेज एक पार्टिकुलर फॉर एग्जांपल आप एक टॉपिक सर्च कर रहे हैं, ठीक है, और वो टॉपिक हमसे बोला गया कि भाई जो एरेज में जाना है और वो टॉपिक आपका कौन से पे, आपने जब वहाँ पे चेक किया इंडेक्स, तो क्या मालूम पड़ा कि आपका वो जो टॉपिक है वो पेज नंबर 68 पे है। तो अब आप जरा पहले पूरा ऑपरेशन जरा यहाँ पे समझिए। पेज नंबर 1 से लेके 100 तक है, मुझे पेज नंबर 68 पे जाना है और इस पेज नंबर 68 तक पहुंचने के लिए बेटा हम लोग यूजुअली जो प्रोसेस फॉलो करते हैं उसी को हम लोग बाइनरी सर्च कहते हैं। कैसे? फॉर एग्जांपल मैं हूँ, मेरे पास ये बुक पहले आई, तो मैं क्या करूँगा बेटा, बुक को अपने हाथ में लूँगा और सबसे पहले मैं अपने इस बुक को अपने जो आइडिया से हाफ से ओपन करने की, यानी बिल्कुल मिड पे जो है प्लेस से ओपन करने की कोशिश करूंगा। तो ये देखिए बेटा, जब मैंने पहली बार अपनी जब बुक ओपन की तो सपोज मैं कहाँ पे आ गया, पेज नंबर 50 पे आ गया। ठीक है, अब जब मैं पेज नंबर 50 पे आ गया और मुझको कहाँ जाना है, पेज नंबर 68 पे जाना है, तो आपको पता है कि मैं कहाँ की तरफ जाऊंगा बेटा, इधर आगे की तरफ मूव करूंगा, यानी कि राइट की तरफ जाऊंगा। लेकिन अब आप सोचिए ये जो लेफ्ट वाला एरिया है इसका क्या होगा, तो आप सब जानते हैं कि ये मेरे लिए यूजलेस हो गया। अब मैं पेज नंबर 1 से 50 यानी बुक में आगे की तरफ मूव करने की कोशिश करूंगा, लेकिन पीछे तो नहीं आऊंगा। ठीक है, तो वो एरिया मेरा अबेंडेंड हो गया। ठीक है, वो मैंने उसको लीव कर दिया। अब बेटा मेरी जो रेंज बची है वो पता क्या बची है, 50 से 100। ठीक है, 50 से 100 अब मेरी रेंज बची है। अब मैं क्या करूंगा, ये जो बाकी पेज नंबर है इनको मैं फिर से बीच से यानी कि मिड प्लेस से ओपन करने की कोशिश करूंगा। और आप सब जानते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो क्या पता मैं कहाँ पहुंच जाऊं, पेज नंबर 75 पे, जो मेरा मिड है। अब क्या प्रॉब्लम है, मुझे कहाँ जाना है, पेज नंबर 68 पे। लेकिन अब की बार क्या हुआ, जब मैंने बुक 20 से ओपन की तो बेटा मैं थोड़ा सा आगे निकल गया, जाना था 68 पे, पहुंच गया 75 पे। तो अब आप मेरी बात जरा बहुत ध्यान से सुनिएगा, 75 के आगे के ये जो पेज नंबर हैं ये मेरे लिए यूजलेस हो गए, यानी 75 से लेके 100 तक। अब मुझे वहां नहीं जाना है। आपको पता है कि अब बेटा मेरी जो रेंज बची है वो क्या बची है, 50 से, ठीक है, मेरी अब जो रेंज बची है वो क्या बची है, 50 से 75 के बीच में। यानी कि ये जो पेज नंबर होगा 50 से 75 के बीच में। अब आप क्या करेंगे, इसको फिर से आधे से खोलने की कोशिश करेंगे तो आप कहीं आएंगे 62 पे। ठीक है, फिर से आप इसको बीच से ओपन करिए, 62 पे क्या देख रहे हैं आप, थोड़ा ज़्यादा ही पीछे आ गए, सही बात है ना, हमें कहाँ जाना था 68 पे। तो अब आप क्या करोगे, 50 से 62 का एरिया छोड़ दोगे। अब आपके पास बचा है 62 से 75। ठीक है, तो 62 से 75। अब आप बेटा इसका जरा आधे पे आइए तो आप सीधे कहाँ पे आ जाओगे, पेज नंबर 68 पे आ जाओगे। तो आप देखो 4 कंपेरिजन होंगे। सबसे पहले आप आओगे पेज नंबर 50, फिर इसके बाद आओगे पेज नंबर 75, फिर आप पहुंचोगे पेज नंबर 62 और फोर्थ टाइम पे आप कहाँ पहुंच जाओगे, पेज नंबर 68, क्योंकि 62 और 75 का हाफ जब आप ओपन करोगे तो 68 पे आ जाओगे, सही है ना। चार कंपैरिजन में आप क्या देखते हैं कि आप फोर टाइम, आपको मैं कितनी भी बेटा मोटी बुक दे दूं, आप सब जानते हो, और एक पार्टिकुलर पेज नंबर बोल दूं तो आप सबको पता है क्या होने वाला है, चार पांच बार में आप उस पार्टिकुलर पेज नंबर पे पहुंच जाते हो, ठीक है। तो यही बेटा बाइनरी सर्च टेक्निक है। एरे पे कैसे काम करेगी, चलिए इसको देखते हैं। तो चलिए हम लोग अपना काम शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे जल्दी से दिखाता हूँ कि मैंने यहाँ पे एक एरे बनाया, ठीक है। ये एरे में आपके पास यहाँ पे फिर से सेवन एलिमेंट हैं, तो इन सबका जो इंडेक्स होगा वो मैं यहाँ पे नोट कर लेता हूँ, ठीक है। और ये नंबर्स आपने जो डाले हैं ये मैं यहाँ पे स्टोर कर लेता हूँ आपके लिए। और आप क्या देख रहे हैं बेटा, फिर इसके बाद यहाँ पे मैंने आगे बढ़िए कुछ और यहाँ पे वेरिएबल यूज़ किए हैं। L equal to zero, U equal to six, ये क्या है अभी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए जो इंडेक्स सिक्स है वो आपका यू पे सेट है, इंडेक्स जीरो आपका एल पे सेट है। और आगे बढ़िए मिड और एफ इक्वल टू जीरो, यहाँ पे एक और एफ इक्वल टू जीरो, ये आपका बेटा फिर से एक फ्लैग वेरिएबल है। और लास्ट में आप क्या देख रहे हैं, एक वेरिएबल मैंने यहाँ पे लिया है नम, जो नंबर आपको सर्च करना है मैं यहाँ पे यूज़र से उसकी एंट्री भी ले रहा हूँ, ठीक है। तो आई फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देख लीजिए, सपोज हमने बेटा क्या किया, यहाँ पे एक नंबर चूज कर लिया कि भाई मुझको जो है जो नंबर जो सर्च करना है वो आपका जो है ट्वेंटी फोर है, ठीक है। ट्वेंटी फोर आप देख सकते हैं यहाँ पे कहाँ है, इंडेक्स नंबर फोर पर है। तो ये कैसे काम करेगा प्रोग्राम, अब ध्यान से देखिएगा। ये मेरा पूरा यहाँ पे वाइल लूप है, इस वाइल लूप के अंदर मैंने यहाँ पे काम किया है। तो आइए चलिए अपना काम हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे इससे बोला कि while L is less than U, कि क्या मेरा ये लूप आपको तब तक चलाना है, ऑपरेशन तब तक परफॉर्म करना है जब तक आपका एल, पहले तो एल और यू क्या है समझ लीजिए, मैंने बताया एल आपका एक यहाँ पे पॉइंटर है जो क्या कर रहा है, आपके पहले एलिमेंट के एड्रेस को पॉइंट कर रहा है, जीरो पे होता है पहला एलिमेंट, हम सबको पता है। और यू आपके लास्ट एलिमेंट को यहाँ पे पॉइंट कर रहा है सिक्स पे। एल और यू पता होना बाइनरी सर्च में बड़ा जरूरी है, क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पे जो सर्चिंग करनी है वो कहाँ से करनी है, मिड इंडेक्स से, यानी कि इसके सेंटर से, एरे के सेंटर से यहाँ पे सर्चिंग होगी, ठीक है। और मिडिल हमें तभी मिल पाएगा जब हमको अपना पहला और आखिरी इंडेक्स पता होगा। तो बेटा पहला जीरो है, आखिरी सिक्स है। और बाइनरी सर्च करने के पहले आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं, अगर आपने इन नंबर्स को अगर ध्यान से रीड करिए तो आपको कुछ समझ में आएगा।
और आई होप कि आप में से 90% लोगों को ये बात बड़े अच्छे से याद होगी या पता होगी कि बाइनरी सर्च के लिए प्री कंडीशन क्या होती है। ठीक है, बाइनरी सर्च में क्या बताया जाता है आपको कि the number must be in a specific order, कि अगर आप बाइनरी सर्च परफॉर्म करने जा रहे हैं तो आपको अपने जो नंबर्स हैं इनको या तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा। ठीक है, तो आप अगर यहाँ पे ध्यान दीजिए तो आपके जो नंबर्स हैं 10, 12, 15, 18, 24, 30 and 50, they are arranged in ascending order. ठीक है, अब चलिए हम लोग अपना काम शुरू करते हैं। मैंने कहा कि 24 मुझे सर्च करना है। ओके, तो जब नंबर को सर्च करने के लिए आप आइए वाइल लूप में। सबसे पहले मैंने क्या चेक किया कि क्या आपके जो लोअर बाउंड है वो अपर बाउंड से कम है। तो आपको पता है कि बेटा मेरा जो एल है, एल की वैल्यू 0 है, यू की वैल्यू आपकी 6 पर है, तो आपको पता है कि 0 आपका 6 से कम है, तो आ जाइए अंदर और ऑपरेशन शुरू होता है। हर लाइन को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले बेटा मैंने यहाँ पे क्या बोला, mid equal to L plus U divided by 2। तो जरा ये कैलकुलेशन कर लीजिए, एल की वैल्यू 0 है, यू की वैल्यू 6 है और इसको 2 से डिवाइड कर दीजिए, कितना आंसर आता है आपका 3। यानी आपका जो मिड है वो कहाँ पे आपका सेट हो रहा है, 3 पे। ठीक है, यानी कि आपका जो मिडिल एलिमेंट है एरे में सेंटर पे, आप लोग खुद चेक कर लीजिए, दैट इज 18। तो अब मुझे क्या करना है, अपने 18 को नंबर से चेक करना है कि whether they match with each other और नॉट। तो मैंने चेक किया if a mid is equal equal to num, कि क्या बेटा मेरा ए मिड नंबर से मैच कर रहा है। तो ए मिड और मिड की वैल्यू आप जानते हैं कितनी आई है, 3 आई है। तो ए थ्री को जरा नंबर से चेक करिए, 18 एंड 24, आपने क्या देखा, ये मैच नहीं कर रहा। ठीक है ना, यानी कि नंबर नहीं मिला। अब आप क्या करोगे, या तो ऊपर जाओगे या नीचे जाओगे। ठीक है, ध्यान रखिए नंबर आपके असेंडिंग ऑर्डर में लगे हुए हैं। तो देखिए जब ये कंडीशन आपकी मैच नहीं हुई तो पता है कंट्रोल कहाँ शिफ्ट कर जाएगा, एल्स के पास। फिर चेक करिए, ठीक है, तो फिर if a mid is less than num, क्या जो नंबर आपको ए थ्री में दिखा है क्या वो आपके सर्च करने वाले नंबर से स्मॉलर है, छोटा है? चेक करिए, क्या 18 बेटा 24 से छोटा है? आपने क्या देखा, यस, ये बात तो बिल्कुल सही है। जो नंबर आपको यहाँ पे मिला है 18 वो 24 से छोटा है। तो बेटा अब एक बात यहीं पे मैं आपको रोक के यहाँ पे थोड़ा सा फिर से यहाँ पे रिवाइज कर रहा हूँ, बात को समझने की कोशिश करिएगा, क्योंकि यहीं पे देखिए पूरा बाइनरी सर्च एल्गोरिथम का जो मेन जो पॉइंट है वो यहीं पर है। आप क्या देख रहे हैं कि 18 24 से कम है, तो अब आप एक बात यहाँ पे समझ लो, हमें 24 के लिए अब ऊपर जाने का कोई सेंस नहीं है। अगर आप अगर 24 ढूंढना चाहते हैं और जो मिड पे जो वैल्यू आई है 18 वो 24 से कम है, तो अब आप ऊपर क्यों जाओगे?
क्यों नहीं जाओगे ऊपर? क्योंकि आपको पता है कि मेरे नंबर किस ऑर्डर में लगे हैं, इंक्रीजिंग ऑर्डर में, है ना। और अगर आप 18 के ऊपर बेटा मूव करोगे तो क्या होगा, आपको और छोटे-छोटे नंबर मिलने वाले हैं, 24 तो कभी नहीं मिलेगा। तो अगर आपको 24 सर्च करना है तो आपको 18 के आगे जाना पड़ेगा, यानी कि आपको नीचे की तरफ मूव करना है, समझ रहे हैं ना। तो ऊपर का एरिया आपके लिए क्या हुआ, यूजलेस हो गया। तो अब आप ये देखिए मैं क्या कर रहा हूं, मैंने चेक किया अगर मेरा middle element a mid is less than num, तो देखिए लाइन कौन सी चलने वाली है जब ये कंडीशन ट्रू हुई है। मैंने कहा है L equal to mid plus one, कि एक काम करो, मेरा ये जो लोअर बाउंड ये जो जीरो पे था ना, इसको यहां से हटाओ पहले तो, ठीक है। हमने क्या बोला कि भैया ये लोअर बाउंड यहां से हटा दीजिए। लोअर बाउंड कहाँ जाना है, मिड प्लस वन। तो ये देखिए मेरा जो लोअर बाउंड है वो अब देखिए कहाँ पे आ गया, 4 पे आ गया। और आपका जो अपर बाउंड है वो कहाँ पे है बेटा, 6 पर है। तो बात समझ में आ रही है आपको, लोअर बाउंड और अपर बाउंड। अब आपके यानी जो सर्च एरिया है वो ये हो गया, आपका जो नंबर है 24 वो आपका 4 और 6 के बीच में होगा, ठीक है। 0 से 3 वाला एरिया मैंने अबेंडन कर दिया, मुझे पता है कि इतने में तो 24 हो ही नहीं सकता, नंबर मेरे अरेंजिंग ऑर्डर में है, ठीक है। तो चलिए अब की बार ये लाइन चल गई और अब यहीं से ये वाइल ऊपर चला जाएगा और फिर से यहाँ पे चेक करिए, ठीक है, कि क्या आपका एल यू से कम है। तो आप क्या देखते हैं कि अब की बार मेरा एल फोर है, तो क्या 4 आपका 6 से कम है? यस। फिर से कैलकुलेट करिए मिड, तो 4 प्लस 6 का हाफ, तो यानी 10 का हाफ कितना आ जाएगा बेटा, 5। यानी अब देखिए आपका जो मिड है वो भी यहाँ पे शिफ्ट होगा, ठीक है। जो मिड है आपका जो अब तक 3 के ऊपर था, अब आपका जो मिड है वो भी कहाँ पे आ जाएगा, 5 पे आ जाएगा, ठीक है। एल फोर पे, you six पे और मिड कहाँ पे आ जाएगा, 5 पे। 5 पे देखिए कौन सा नंबर है, 30 है ना। तो अब आप चेक करिए क्या 30 आपका 24 से मैच कर रहा है, ए मिड, यानी कि आपकी बार हम ए फाइव को चेक करेंगे, ए फाइव क्या नंबर से मैच कर रहा है, नो। फिर आगे आ जाइए तो क्या आपका ए मिड यानी ए फाइव आपका नंबर से छोटा है क्या, चेक कर लीजिए, 30 24 से छोटा है क्या, नो। आपने क्या देखा कि ये भी कंडीशन आपकी रॉन्ग है, ठीक है। तो आपकी बार यानी ये लाइन तो नहीं चलेगी, ठीक। तो आपकी बार मेरा कंट्रोल अगले एल्स पे आ जाएगा। तो बेटा ध्यान दीजिए, ए मिड नंबर के इक्वल भी नहीं है, ए मिड नंबर से छोटा भी नहीं है, तो यानी अब क्या बचा, आप जानते हो जब दो वैल्यू कंपेयर होती तो तीन ही सिचुएशन पॉसिबल है। पहला नंबर या तो सेकंड से छोटा होगा या फिर बड़ा होगा या फिर इक्वल होगा, है ना। तो इक्वल भी नहीं है, छोटा भी नहीं है, कंट्रोल कहाँ जाएगा, एल्स पे। और आपकी बार देखिए हम क्या लिख रहे हैं, u equal to mid minus one. आपकी बार जो लाइन चलने जा रही है वो ये चलने जा रही है। तो आपकी बार क्या होने वाला है कि बेटा आपका जो u है वो शिफ्ट होगा। क्यों? क्योंकि देखिए थर्टी जब ट्वेंटी फोर से बड़ा है तो आपको पता है कि इसके नीचे जाना बेकार है। थर्टी और इसके नीचे का एरिया मेरे लिए यूजलेस है, क्योंकि अब आप थर्टी या उसके आगे जाओगे ना तो आपको ट्वेंटी फोर से और बड़े बड़े नंबर मिलेंगे, क्योंकि जब थर्टी बड़ा है तो उसके आगे वाली जो वैल्यूज होंगी, जैसे आप देखो क्या है थर्टी के बाद फिफ्टी है, तो और बड़े नंबर मिलेंगे, तो यानी नीचे जाने का कोई फायदा ही नहीं है। तो आपकी बार मैं कहाँ क्या कर रहा हूँ, यू को, यानी जो आपकी अपर लिमिट है वो शिफ्ट कर रहा हूँ। मैंने कहा कि ये जो मेरा यू है ये यहाँ से हटाइए, ठीक है, और इस यू को कहाँ पे लेके जाइए, मिड माइनस वन। तो मिड देखिए जरा मेरा कहाँ पर है, मेरा मिड है बेटा फाइव पे, यानी कि मेरा जो यू है वो कहाँ पे आ जाएगा, फोर पे आ जाएगा, ठीक है। तो अब आप देखो एक स्पेशल सीन क्रिएट हो गया है, मेरा जो एल है वो भी फोर पर है, मेरा जो यू है वो भी फोर पे है। इसका क्या मतलब हुआ, यानी कि मेरी सर्च रेंज में अब केवल एक ही एलिमेंट बचा है। देखिए एटीन और इसके ऊपर कोई सेंस नहीं है, मैं एटीन और इसके ऊपर वाला एरिया मेरा ऑलरेडी चेक हो चुका है। थर्टी और इसके नीचे कोई भी फायदा नहीं, आपको पता है नंबर नहीं मिलना है, हम लोग पहले ये बात यहाँ प्रूव कर चुके हैं। तो अब खाली कौन बचा, आपका एक ही बचा इंडेक्स, कौन सा, फोर। आपका एल भी यहाँ पे आ गया है, यू भी आ गया है। अगर अभी भी नंबर नहीं मिला तो फिर यानी नंबर है ही नहीं एरे में, ठीक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आखिरी राउंड चलाते हैं। क्या आपका एल अभी भी यू से कम है? ठीक है, हम लोग यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि क्या आपका एल अभी भी यू से कम है। तो आप जानते हैं मेरा एल फोर है, यू भी फोर है। तो क्या चेक हुआ है, L is less than equal to U. तो आप क्या देख रहे हैं कि फोर फोर से कम तो नहीं है, बट दे आर इक्वल. तो आपकी बार भी लूप चलेगा, अंदर आइए, mid equal to L plus U divided by two, यानी four plus four divided by two, तो आपको पता है आंसर भी फोर ही आएगा। तो जो मिड है आपकी बार बेटा आपके मिड की वैल्यू जो है वो भी कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी। तो देखिए कितना अच्छा सीन है, एल यू और मिड सब एक ही इंडेक्स के ऊपर जमा है एक साथ, ठीक है। तो अब मिड में देखिए कौन सा एलिमेंट है, ट्वेंटी फोर। चेक करिए ए मिड, यानी कि जो ए फोर है क्या वो आपका नंबर से मैच कर रहा है। आपकी बार आपने क्या देखा, सही में मैच कर रहा है, ठीक है। कंडीशन आपकी यहाँ पे ट्रू हो जाएगी। अंदर आती है आप देखिए दो लाइनें चलेंगी, F equal to one and break. तुरंत देखिए बेटा मैंने अपना फ्लैग किया वन और मैंने क्या बोला, ब्रेक, यानी कि बाहर आ जाओ लूप से, क्योंकि देखिए नंबर मैच हो गया है, ठीक है ना, नंबर मैच हो गया है। और जब नंबर मैच हो गया है तो अब आपको बस खाली बताना है रिजल्ट। बाहर आइए, अपना फ्लैग चेक कर लीजिए। अगर आपके फ्लैग की वैल्यू वन है तो आप क्या देख रहे हैं, अभी अभी तुम अपना फ्लैग वन करके आए हैं।
Printf percent D found at index D, तो आपको पता है परसेंट डी में क्या आएगा 24, और यहाँ पे आएगा जो इंडेक्स है वहां पे मैंने क्या प्रिंट किया है मिड। तो जब आप बाहर आए थे तो आपका जो मिड है, मिड की वैल्यू कितनी थी 4। तो यानी आपका जो आंसर है वो आ जाएगा कि 24 find at index number 4। तो ये आपकी प्रोसेस होगी। और सपोज अगर नंबर यहाँ पे भी नहीं मिलता, सपोज कि यहाँ पे 24 की जगह 26 होता, तो फिर बेटा क्या होता है 26 आपको पता है 24 से बड़ा है, u equal to mid minus one, आपका जो u है वो यहां से 3 पे आ जाता। तो आप क्या देख रहे हैं, L कम हो गया, u ज्यादा हो गया। तो जब आप अगले राउंड में आप जाओगे, क्या आपका L4 जो है u की वैल्यू 3 से कम है? नो। इक्वल है? नो। लूप टर्मिनेट हो जाता, आप बाहर आ जाते और बाहर आके आप क्या देखते कि आपका फ्लैग है बेटा वो अभी भी जीरो बना हुआ है, ठीक है, क्योंकि जब नंबर ही नहीं मैच किया आखिरी वाला भी, ठीक है, तो आपका फ्लैग कितना होता है जीरो। और हम क्या बोलते थे, number does not exist in array, ठीक। तो बेटा ये पूरा मैकेनिज्म है यहाँ पे किसका, बाइनरी सर्च टेक्निक का। अब आपको देखिए मैंने दोनों टेक्निक्स यहाँ पे शो की, ठीक है, ये आपका था लीनियर सर्च और ये है आपका बाइनरी सर्च। अब आप दोनों को अगर आप यहाँ पे आपस में कंपेयर करिए तो अब आप ये देखिए कि क्या-क्या फर्क देखने को मिला। तो आप क्या देखा आपने कि जो लीनियर में था इसमें आपको क्या होता है बेटा, इंडेक्स जीरो से स्टार्ट करना है, zero one two three four five six, सबको सीक्वेंस से अपने सर्च करने वाले नंबर से कंपेयर करना है और जहां पे भी एलिमेंट मिलेगा आप उसका इंडेक्स प्रिंट कर देंगे। लेकिन बाइनरी सर्च में ऐसा नहीं होता। बाइनरी सर्च में आप क्या देखते हैं कि बेटा जो सर्चिंग है वो कहां से शुरू हुई थी, 18 से। 18 से बेटा मैंने सर्च यानी बिल्कुल सेंटर से सर्च शुरू की थी, सीक्वेंशियल यानी टॉप टू बॉटम ऑर्डर में नहीं था। और क्या देखा आपने, अगर ध्यान दीजिए लीनियर सर्च में आप देखो तो नंबर में कोई ऑर्डर नहीं है। आप देखें तो नंबर मैंने यहाँ जो स्टोर किए हैं बेटा ये रैंडम ऑर्डर में है, ठीक है ना, तो इंक्रीजिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा ना डिक्रीजिंग ऑर्डर। लेकिन जब मैंने बाइनरी सर्च किया तो आप क्या देख रहे हो कि all the numbers are arranged in ascending order, या बेटा ये आपके रिवर्स ऑर्डर में भी हो सकते हैं, ठीक है। तो दोनों चीजें आप यहाँ पे देख रहे हो। और क्या देख रहे हो, क्या और कोई खास बात है, कौन सी टेक्निक ज्यादा एफिशिएंट है? अगर मैं इसकी बात करूं तो आप ये देखिए, यही वाला अगर आप देखो एग्जाम्पल, तो ये जो 24 को अब आप सोचिए अगर आप लीनियर सर्च, सर्च से अगर यहाँ पे चेक करते तो क्या होता, आपको ये नंबर 1 2 3 4 5 आपको बेटा 5 कंपैरिजन करने पड़ते हैं, ठीक है, और आपको ये फिफ्थ टाइम पे मिलता। और जब मैं बाइनरी सर्च कर रहा हूं तो आप क्या देख रहे हैं, मुझको ये नंबर आपका थर्ड राउंड में मिल गया। पहले राउंड में क्या था? 18, सेकंड में 30 और थर्ड में 24 मिल गया था, सही है ना। तो आप क्या देखते हैं, आधे बार में काम कर देता है। लेकिन ये कब होता है? जब आपके पास लार्ज वॉल्यूम ऑफ डेटा पे काम करते हो बेटा, तो जो बाइनरी सर्च है that is more efficient than the linear search, ठीक है। तो ये एक चीज यहाँ पे ध्यान रखनी है। तो आज हम लोगों ने यहाँ पे जो बात की वो हम लोगों ने यहाँ देखा कि कैसे हम लोग, मैंने फोर ऑपरेशन बताया आपको, इनपुट ऑपरेशन, ट्रेवर्सल ऑपरेशन, फिर आपको मैंने यहाँ पे Searching Techniques के बारे में बात की। तो आज का बेटा वीडियो लंबा हो रहा है तो इसको मैं यहीं पे अब रोकूंगा, और आपसे जब मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा तो बेटा we will talk about the various type of sorting technique, ठीक है, कि भाई एरे में जो वैल्यूज जो हमको यहाँ पे, आ, अरेंज करनी है असेंडिंग ऑर्डर में या डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो कैसे करेंगे, कौन-कौन सी फेमस टेक्निक्स हैं, उनके ऊपर हम लोग यहाँ पे काम करेंगे अगले वीडियो में। चलिए ठीक है, okay, thank you very much.